दोस्तों, आज हम बनाएंगे नवरात्रि की अष्टमी और नवमी पर बनने वाला सूखे मसालेदार काले चने का प्रसाद। आज हम इन्हें बहुत ही जल्दी वाले मेथड से बनाएंगे, जिन्हें आप कुछ ही मिनटों में बनाकर तैयार कर सकते हैं। एक एक चने मसालों से लिपटे हुए होंगे और ये बहुत टेस्टी बनेंगे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने एक कप काले चने को रात भर भिगो कर ले ली है और देखिए कुछ चनों में क्रैक आ गया है, ये अच्छे से फूल गए हैं। तो कम से कम 10 से 12 घंटे चनों को भिगो कर लीजिएगा, चने एकदम सॉफ्ट बनेंगे। इनको 2 से 3 बार पानी से धुल लिया है और 2 कप इसमें साफ पानी डालकर रख लिया है। अब पानी सहित ही हम इनको कुकर में डाल देंगे। आधा छोटा चम्मच नमक डालेंगे और साथ में हम डालेंगे 1 छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। ज़्यादा तीखी नहीं है तो ये बहुत तीखे नहीं बनेंगे। 2 चम्मच भर के हम इसमें धनिया पाउडर डाल देंगे। धनिया इन चनों में थोड़ा ज़्यादा डलता है। आधा चम्मच मैंने हल्दी पाउडर डाली है, आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर डाल देंगे और 1 चम्मच घी। घी की जगह आप रिफाइंड भी ले सकते हैं। इससे कुकर में पानी बाहर नहीं निकलेगा और चने एकदम सॉफ्ट बनेंगे। तो इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और कुकर का लिड लगाकर मीडियम आंच पर कम से कम 5 से 6 सीटी लगा लेंगे। 5 से 6 सीटी लगाने के बाद प्रेशर पूरी तरह से निकल चुका है। अब हम इन चनों को चेक कर लेते हैं। चनों से बहुत ही अच्छी सी खुशबू आ रही है और ये देखिए एक एक चने एकदम सॉफ्ट बने हैं। साथ ही साथ मसाले भी पक गए हैं और चनों में इनका फ्लेवर आ गया है, तो ये बहुत टेस्टी लगते हैं। अब इन चनों को हमें मसालों के साथ ही पकाना है, तो इनको मसालों वाले पानी में ही छोड़ देंगे। इस तरह से चने हार्ड भी नहीं होंगे। अब मैंने गैस पर कढ़ाई रखी है, इसमें हम डाल रहे हैं एक बड़ा चम्मच घी। घी मेल्ट हो गया है और ये गर्म हो गया है, तो इसमें एक छोटा चम्मच जीरा डालेंगे और जीरा चटक जाने पर हम इसमें 1 इंच अदरक को ग्रेट करके डाल देंगे और इनको कुछ सेकेंड भून लेंगे। 8 से 10 सेकेंड भुनने के बाद हम इसमें मसालों वाले पानी सहित ये चने डाल देंगे और अब इनको मीडियम आंच पर तब तक पकाएंगे जब तक कि चनों से पानी रिड्यूस ना हो जाए। 5 से 6 मिनट लगा है, चनों से पानी रिड्यूस हो गया है और देखिए चनों का कलर भी चेंज हो गया है। चने का पानी और मसाले मिल जाते हैं ना, तो इनमें भंडारे वाला कलर आ जाता है। तो बस थोड़ा पानी रह गया है, तो अब हम इसमें डाल देंगे 1 चम्मच आमचूर पाउडर, 1 चम्मच मैंने कसूरी मेथी ली है क्रश करके, आधा चम्मच हम इसमें काला नमक डाल रहे हैं। इससे चनों में बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है। काला नमक हो तो ज़रूर डालिएगा, अन्यथा इसकी जगह सादा नमक भी डाल सकते हैं। इनको अच्छे से मिक्स करेंगे और एक से दो मिनट तक भून लेंगे। एक से दो मिनट भुनने के बाद इसमें आधा छोटा चम्मच गरम मसाला पाउडर डालेंगे। साथ में थोड़ी सी हरी मिर्चें डाल देंगे और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इनको अच्छे से मिला लेंगे। और मिलाने के बाद ये देखिए अभी चनों में थोड़ा-थोड़ा पानी रह गया है, तो इस स्टेज पर ही हमें गैस ऑफ कर देना है, क्योंकि सारा पानी सूख जाएगा तो चने हार्ड हो जाएंगे और मसाले इनके ऊपर अच्छे से लिपट नहीं पाएंगे। तो गैस ऑफ करने के बाद इनको थोड़ी देर चला लीजिएगा तो मसाले एक-एक चनों पर अच्छे से लिपट जाएंगे। अब चनों में बढ़िया सा टेस्ट आए, चने ड्राई नहीं लगे, तो इसके लिए इसके ऊपर एक चम्मच घी डाल दीजिएगा, तो चनों में देर तक चमक बनी रहेगी और इनके छिलके भी एकदम सॉफ्ट लगेंगे। और देखिए जैसे जैसे हम इनको मिला रहे हैं ना, घी की वजह से मसाले इनके ऊपर चिपकते जा रहे हैं। हल्का सा इसमें पानी छोड़ा है जिससे चने हार्ड ना हो। और देखिए चनों के ऊपर मसाले अच्छे से चिपके हुए हैं। इस तरह से ये मसालेदार सूखे चने बहुत जल्दी बन जाते हैं और टेस्टी भी लगते हैं। तो दोस्तों ट्राई करिए, बहुत बढ़िया बनेंगे ये चने। उम्मीद करती हूँ कि आज के ये नवमी अष्टमी स्पेशल काले चने की रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।